सो, दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हम यहाँ पे जो है yono sbi ऐप में जो है एम पिन डालकर लॉगिन कर रहे हैं तो हमको जो है कुछ इस तरीके का एरर आ रहा है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हम यूजर आईडी और password डाल के जो है लॉगिन करते हैं तब भी जो है मुझे कुछ इस तरीके का एरर आ रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको जो है कुछ इस तरीके का एरर आ रहा है, अगर आप जो है yono sbi ऐप में जो है आप एम पिन डालकर लॉगिन कर रहे हैं या आप जो है यूजर आईडी और password डाल के लॉगिन कर रहे हैं तो आपको कुछ इस तरीके का एरर आ रहा है। तो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप जो है इस एरर का जो है आपको सॉल्यूशन कैसे निकालना है, वो मैं आपको जो है इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि सबसे पहले यहां पे देख सकते हैं कि यहां पे कुछ एरर आ रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि आपको जो है यहाँ पे जो है login password आपको चेंज करना है। देख सकते हैं चेंज your login password, और यहाँ पे जो है वेबसाइट दिया गया है कि आपको जो है इस वेबसाइट पे जाके जो है आपको login password आपको चेंज करना है। देख सकते हैं W W dot online S B I dot S B I, यानी कि जो है आपको इस वेबसाइट पे जा करके login password को आपको चेंज करना है। लेकिन मैं आपको जो है इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपको जो है इस वेबसाइट पे जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपको जो है कैसे जो है password आपको चेंज करना है और कैसे जो है आप yono sbi में लॉगिन हो सकते हैं, जो कि मैं आपको जो है इस वीडियो में लैब डेमो जो है कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो इसके लिए जो है आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है अपने मोबाइल के सेटिंग के अंदर आपको जो है चले आना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग के अंदर हम आ चुके हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सर्च करना है ऐप मैनेजमेंट, जैसे कुछ इस तरीके से आपको जो है ऐप मैनेजमेंट आपको यहाँ पे सर्च करना देख सकते हैं। अगर आपको जो है सर्च का ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, नीचे आपको स्क्रॉल करना है और आपको जो है इस लिस्ट में जो है आपको ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। हो सके आपके मोबाइल में सर्च का ऑप्शन अगर नहीं है तो आप जो है नीचे स्क्रॉल करके ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन ढूंढ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं ऐप मैनेजमेंट कुछ इस तरीके से, और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो है ऐप मैनेजमेंट आ चुका है तो हम इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको जो है फिर से इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको सर्च करना है योनो कुछ इस तरीके से। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं yono sbi आ चुका है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरेज यूज का, देख सकते हैं इस पे आपको क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे क्लियर डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं क्लियर डेटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड ओके पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद जो है आपको सीधे बैक चले आना है। उसके बाद जो है आपको yono sbi ऐप को जो है फिर से ओपन करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे यूजिंग द ऐप का ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं। पहला ऑप्शन मिल जाता है एग्जिस्टिंग SBI कस्टमर और दूसरा ऑप्शन मिल जाता है न्यू टू SBI।
तो आपको जो है ऊपर वाले ऑप्शन पे इस पे क्लिक करना है। चलिए हम इस पे क्लिक करते हैं एंड उसके बाद आपको अलाउ पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सिम वन और सिम टू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर सिम वन में है या सिम टू में है, आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा सिम वन में है तो हम सिम वन पे सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है एंड इसके बाद अलाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से टाइमिंग चलेगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे जो है टाइमर चल रहा है, तो आपको थोड़ा देर वेट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से टाइमिंग चल रहा है, तो आपको वेट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर डाल देना है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद जो है नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे यूज़र नेम और password डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम और password डाल देना है। जो भी आपके yono sbi का जो है यूज़र नेम और password है तो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद जो है नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे यूज़र नेम और password डाल देते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओटीपी डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। ओटीपी जो है आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे जो है रिसीव हो जाएगा, तो आपको यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। जैसे कि हम यहाँ पे ओटीपी डाल चुके हैं। उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है और आपको जो नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे टर्म ऑफ कंडीशन है इस पर टिक करना है एंड नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे जो है सिक्स डिजिट का एम पिन डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे सिक्स डिजिट का एम पिन डाल देना है। जो आपको ज़्यादा याद रहता है वही आपको यहाँ पे एम पिन डाल देना है अपने अकॉर्डिंग, क्योंकि जो है अगर आप yono sbi को लॉगिन करेंगे बार बार तो आपसे एम पिन मांगा जाएगा, तो आपको यहाँ पे जो है सिक्स डिजिट का एम पिन डाल देना है। तो चलिए हम यहाँ पे एम पिन डाल देते हैं। उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको कंग्रेचुलेसन का यहाँ पे मैसेज आ जाएगा, देख सकते हैं कंग्रेचुलेसन और यू हैव सक्सेसफुली रजिस्टर्ड, कुछ इस तरीके से लिख करके आ चुका है। तो आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आप yono sbi ऐप में जो है लॉगिन हो जाएंगे। जैसे कि देख सकते हैं कुछ इस तरीके का जो है डैशबोर्ड आपको दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, नीचे आपको स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा सर्विस रिक्वेस्ट का, देख सकते हैं सर्विस रिक्वेस्ट का जो है ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको जो है सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं रीसेट internet banking password, तो आपको इस पर क्लिक करना है। मैं आपको बता दूं, जैसे कि मैं आपको पहले ही दिखा दिया हूं कि login password को जो है चेंज करने के लिए बोल रहे हैं और बोल रहे हैं कि वेबसाइट पे जाकर आपको चेंज करना है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपका yono SBI app login हो जाता है कुछ इस तरीके से, तो आपको यहाँ पे रीसेट internet banking password का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहीं से चेंज कर सकते हैं। आपको login password जो है आपको यहीं से चेंज हो जाएगा, तो आपको जो है इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं internet banking profile password. तो आपको यहाँ पे जो है प्रोफाइल password डाल देना है, जो भी आपके इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल password है तो आपको यहाँ पे डाल देना है। और उसके बाद नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप जो है internet banking profile password डालकर आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे, उसके बाद जो है आपको login password जो है चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आपको जो है नया वाला जो है login password डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको जो है न्यू वाला login password आपको डाल देना है, जो आप चेंज करना चाहते हैं, जो आप जो है फिर से मतलब बदलना चाहते हैं password को, तो आपको डाल देना है। उसके बाद जो है आपका password जो है सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। उसके बाद जो है आप फिर से yono SBI app login करेंगे तो आपका जो है लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपका yono SBI app login हो जाएगा। सो इस तरीके से जो है आप yono SBI app में जो है लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको जो है कुछ इस तरीके का एरर आ रहा है तो आप password change करके जो है आप कुछ इस तरीके से लॉगिन कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, comment कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।